Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. एक ऐसी सीरीज जहां पे हम बहुत ही प्रिसाइज वे के अंदर एक पर्टिकुलर करंट अफेयर को डिस्कस करते हैं फॉर your prelims examination. उस करंट अफेयर के अंदर से आपको वो वाला कंटेंट दिया जाता है जहां से सवाल बन सकता है, राइट। एंड यूपीएससी का एक बहुत ही फेवरेट टॉपिक है, that is environment. तो एनवायरनमेंट से रिलेटेड जब भी कोई करंट अफेयर आता है तो उसके प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है कि वो आपसे एग्जाम के अंदर जो है डायरेक्टली इनडायरेक्टली पूछा जाए। वैसे ही जो आज का टॉपिक है वो एनवायरनमेंट रिलेटेड ही है। It is about a species. See this beautiful fellow, this is a Eurasian otter. तो Eurasian ऑटर है, कहां ये पाया गया है वो हम इस वीडियो में देखते हैं। उससे पहले let me tell you about Abhimanyu IAS and a course that is already going on. Abhimanyu IAS is the platform which prepares you for uh, your UPSC and various PCS examinations. It has more than 23 years of experience in this particular field and has given out more than 2200 positive results since 1999. So एक बहुत reliable source है ये वाला platform. Moreover, we have this current affairs course which is already going on. It is for both pre and mains, right? ये जो वीडियो देख रहे हो ये आपके लिए सिर्फ प्रीलिम्स के लिए आपके काम आ सकती है और इसमें हफ्ते में तीन ही टॉपिक्स कवर होते हैं। ये कोर्स आपको कॉम्प्रिहेंसिवली सब कुछ कवर करवा देता है। It is available in both offline and online format. You get a 7 days free trial as well. So before buying it, आप मैं I would suggest you that you go for it कि आप 7 डेज का जो है एक बार आप फ्री ट्रायल जरूर लेके देखिए। See the quality of the class, quality of the content and then decide for yourself. It is available both in online and offline format, so ease of access is there, right. आप कहीं इंडिया में किसी भी कोने में बैठे हैं आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। और इसके अंदर बेसिकली जो करंट अफेयर है वो तीन हिस्सों में कवर होता है, तीन थ्री प्रॉन्ग स्ट्रेटेजी है इसमें। So our current affairs rest on a tripod, उसके तीन लेग्स है। Number one, you get a class, two classes are there. एक आपके सैटरडे को क्लास होती है, एक मंडे को क्लास होती है। और इसमें जो प्रीवियस वीक होता है उसके करंट अफेयर्स को क्लास के अंदर हम रजिस्टर के अंदर नोट करते हैं, कॉम्प्रिहेंसिवली उसके ऊपर चर्चा की जाती है, उसको समझा जाता है। और साल के एंड में आपके पास एक रजिस्टर बनेगा जिसके अंदर basically all the current affairs are covered, right. अगर आपका यूपीएससी में कोई सवाल आता है तो इस रजिस्टर से बाहर नहीं होगा। इनकेस अगर होता है तो फिर आप जो है मान सकते हैं कि छोड़ने वाला सवाल है, ये इंडिया में किसी को भी नहीं आता होगा। Second, you get weekly PDFs. इसके अंदर बेसिकली क्यूरेटेड फॉर्म के अंदर आपको कंटेंट मिलता है जो कि आपके पिछले हफ्ते के जितने न्यूज़पेपर इंडिया में आते हैं मोस्टली और जितना इधर उधर कंटेंट होता है सबको क्यूरेट करके आपकी एक पीडीएफ बना दी जाती है। और इस पीडीएफ के अंदर जो है आपको आपका सारा कंटेंट जो है मिल जाता है एक ही जगह पे, और स्टैटिक रिसर्च भी इसके अंदर डन होती है। प्रॉपर एक टीम के थ्रू ये पास होकर निकलता है ये PDF. Number three, you get weekly tests.
तो जैसे ये तीन चीजें पूरी होती हैं, दो चीजें पूरी होती हैं और वीकली टेस्ट देते हो, इन तीनों के कॉम्बिनेशन you can consider कि आपका current affairs as a module is complete now, right. तो एक Current Affairs के मॉड्यूल की जो टेंशन रहती है ये जो है ये आपके दिमाग से थोड़ी सी उतर जाती है। चलिए आज के टॉपिक पे चलते हैं। आप you can avail the free trial, link is in the description, link आपको नीचे मिल जाएगा, प्लीज आप उसको अवेल कीजिए। चलिए आगे चलते हैं। This beautiful fellow Eurasian otter, तो इसका एक कॉन्टेक्स्ट है छोटा सा कि three Eurasian otters were spotted in the Neeru stream of the Chenab catchment in Jammu and Kashmir. ठीक है, तो ये वहां पे स्पॉट हुए हैं। क्या मतलब है इसका? सबसे पहले एक और छोटा सा कॉन्टेक्स्ट देखते हैं इसका कि Eurasian otters are regarded as a flagship species and indicator of high quality aquatic habitats. तो ये वहीं पे इनहेबिट करते हैं जहां पे हाई क्वालिटी एक्वेटिक हैबिटेट होता है। अगर पॉल्यूटेड होगा या जरा सा भी इसमें वहां पे पोल्यूशन होगा तो ये वहां पे नहीं सर्वाइव करते हैं, ये वहां पे जाते ही नहीं है, राइट। तो अगर हमें नीरू स्ट्रीम जो कि चेनाब की एक ट्रिब्यूटरी है वहां पे ये देखने को मिल रहे हैं, that means its presence is encouraging for the health of the Neeru stream. तो ये इसका मुद्दा है और ये एक पॉजिटिव न्यूज है बहुत ज्यादा। तो हो सकता है यूपीएससी का ये फोकस में रहे और हमारे लिए दो चीजें इंपॉर्टेंट हो गई है, Eurasian otter as a species और दूसरी जो है हमारी नीरू स्ट्रीम, है ना, कि क्या है ये, कहाँ से निकलती है, कितनी इसकी लेंथ है, कहाँ मिलती है जाके। तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट हो गई, दोनों चीजें हम आज की वीडियो में देखेंगे। About Eurasian otter, it is a semi aquatic carnivores animal, right, it is semi aquatic carnivores mammal. ठीक है, इसमें से दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, सेमी एक्वेटिक और मैमल, राइट। तो एक हाइब्रिड सवाल भी आ सकता है, which of the following species is a mammal या is not a mammal. तो Eurasian otter is a mammal. इसका scientific name Lutra lutra, right. UPSC का पहले ट्रेंड था साइंटिफिक नेम्स पूछने का, अब कम हो गया है, बट स्टिल अगर हम पढ़ रहे हैं तो हम इसको पूरा ही पढ़ेंगे। Distribution, it has one of the widest distribution of all Palaearctic mammals, है ना। हमारे अर्थ के जो जियोग्राफिकल, जियोबायोग्राफिकल जो हमारे रेल्म्स हैं उसमें से वाइडेस्ट डिस्ट्रीब्यूशन है इसकी of all Palaearctic mammals. Its range covers parts of three continents. ठीक है, अगर आप देखोगे यहाँ पे पैलेआर्कटिक रीजन में तो यहाँ पे जो तीन आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे continents, that is this one Africa, then we have Europe and then we have Asia, है ना। तो तीन कॉन्टिनेंट्स का ये कवर करते हैं इसकी range, right. We have Europe, Asia and Africa. इसके ऊपर भी डायरेक्ट सवाल जो है पूछा जा सकता है। हालांकि पहले आर्कटिक मैमल्स, पहले आर्कटिक रीजन से भी ये क्लियर हो जाता है कि कौन कौन से तीन कॉन्टिनेंट्स में कवर होंगे, बट जस्ट इन केस कि अगर आपने ये नहीं पढ़ा है, ज्योग्राफी मॉड्यूल अभी नहीं हुआ है, so for that. In India it occurs in northern, north east and southern India, वो भी जहां पे हाई क्वालिटी आपको स्ट्रीम्स देखने को मिलती है, हाई क्वालिटी एक्वेटिक हैबिटेट होगा, वहां पे आपको देखने को मिलते हैं इंडिया में।
चलिए इसका हैबिटेट देखते हैं। It lives in a wide variety of aquatic habitats including highland and lowland lakes. क्योंकि अभी ये नीरू स्ट्रीम में मिला है तो कंफ्यूज नहीं होना कि यार ये शायद हाईलैंड एरियाज में ही होता है। Including highland and lowland lakes, rivers, streams, marshes, swamp forest and coastal areas. मतलब वाइड वैरायटी, जैसे हम रामसर कन्वेंशन में पढ़ते हैं कि वेटलैंड की डेफिनेशन बहुत वाइड है, वैसे इनका भी जो, अ, रेंज है वो बहुत वाइड है। In Indian subcontinent Eurasian otters occur in cold hill and mountain streams. ठीक है जी। Features, it has long lithe body with a thick tail and short legs. ये पूछेगा नहीं आपके कॉन्टेक्स्ट के लिए है, सिर्फ थोड़ा सा आपको समझ में आ जाए। It has a sensitive whiskers around the snout to help detect prey. It has two layers of fur, a thick, thick waterproof outer one and a warm inner one with 50,000 hairs per centimeter square. Irrelevant information. It has an acute sense of sight, smell and hearing. ठीक है, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है इसका कंजर्वेशन स्टेटस है ना। आईयूसीएन में it is, uh, near threatened, wild life protection act 1972 schedule 2 and CITES का अपेंडिक्स 1। ये trade in wild life species को जो अवॉइड करता है, रोकता है, है ना, प्रोहिबिशन करता है, तो ये साइट्स वो है। अगर किसी ने नहीं पढ़ा तो प्लीज इसको भी आप जरूर कवर करके रखिए साइट्स को। ये थोड़ा सा न्यूज़ में इन, इन दिनों ज़्यादा आ रहा है और हो सकता है इसके ऊपर यूपीएससी जो है आपको स्टैटिक सवाल कोई पूछ ले। In this video it is not possible for me कि मैं साइट्स को कंप्लीटली आपको पढ़ाऊं, बट जैसे मैंने आपको बताया वो जो कोर्स है उसमें हम क्लास में इस टाइप की चीज़ को भी, अ, we cover, और वो भी उस कॉन्टेक्स्ट से कि ये स्टैटिक में तो आपने पढ़ी रखा होता है, उसमें ऐसा क्या पार्ट है जिसके ऊपर सवाल बन सकता है अब कर-, करंट कॉन्टेक्स्ट के अंदर। तो again I would suggest you कि लिंक is down there, आप ज़रूर उस क्लास को अवेल कीजिए, है ना, और 7 डेज का फ्री ट्रायल तो एटलीस्ट ले ही लीजिए। So conservation status IUCN near threatened, schedule 2 of Wildlife Protection Act and CITES का अपेंडिक्स 1। नीरू स्ट्रीम का देखते हैं। Neeru is a tributary of Chenab river, ये हमने स्टार्टिंग में ही देख लिया था। अगेन इसके ऊपर भी डायरेक्ट सवाल जो है आपको देखने को मिल सकता है। और अभी आपका हरियाणा का सिविल सर्विसेज भी आ रहे हैं, हमारा ईपीएफओ का एग्जाम भी आ रहा है, राइट। तो इस टाइप के जो एग्जाम है उसमें अंदर आपको ये, ये वाला जो सवाल है वो आपको डायरेक्टली देखने को मिल सकता है। It is a 30 kilometre perennial stream, मतलब सारा साल बहती है, that originates in the Kailash lake at 3900 meters above mean sea level and drains into Chenab at Phuldoda. वहां पे जाके ये चिनाब के साथ में जो है वहां पे मिल जाती है। शुरुआत इसकी कहाँ पे हो रही है? कैलाश लेक पे हो रही है, ठीक है। तो ये भी अगेन एक पोटेंशियल डायरेक्ट क्वेश्चन के अंडर फॉल करता है। It is fed by 13 major tributaries. Neeru flows through several small villages, semi urban and urbanised areas, with Bhaderwah being the largest settlement, right. तो इस स्ट्रीम के अराउंड जो लार्जेस्ट सेटलमेंट है वो भदेरवा है। ये भी एक पोटेंशियल सवाल है खास करके आपके स्टेट्स के लिए। यूपीएससी मे और मे not ask it, पर अगर हम पढ़ रहे हैं इसको तो हम पूरा ही पढ़ेंगे। So this is, this is all in today's topic. Uh, thanks for watching. My name is Rohit Garcha and you are watching Abhimanyu IAS.